हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हो, हम पिछले कुछ लेक्चर्स के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट CSAT के टॉपिक्स को डिस्कस कर रहे हैं जो हमारे आने वाले एग्जाम के प्रीलिम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे आज का लेक्चर हमारा रहेगा टाइम स्पीड DISTANCE के रिगार्डिंग। अब देखो, टाइम स्पीड DISTANCE हर साल हमें एक से दो क्वेश्चन डेफिनेटली यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। Plus at the same time आप नोटिस करो ना, ये जो चैप्टर है काफ़ी ये प्रैक्टिकल चैप्टर है, ठीक है। टाइम स्पीड DISTANCE, क्या आपने कभी एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल नहीं किया क्या? बिल्कुल किया है। क्या आपने कभी स्पीड से ड्राइविंग नहीं करी? आपको पता होगा कि 40 किलोमीटर पर आवर हो गया, ठीक है। टाइम का भी आप यूज़ करते होंगे। तो टाइम स्पीड DISTANCE में बहुत ही आपका प्रैक्टिकल अप्लाई कर पाते हो इन पर्टिकुलर चीज़ों के रिगार्डिंग। तो अगर आप इनको समझने की कोशिश कर ली ढंग से, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज मैं आपको देके जाऊंगा, अगर वो समझ आ गए हैं तो कहीं ना कहीं इसके रिगार्डिंग जितने भी टफ क्वेश्चंस भी आएंगे ना, उनको भी आप अच्छे से टैकल कर लोगे। अब आज के लेक्चर में मैं आपको छोटे-छोटे तीन कॉन्सेप्ट बताऊंगा और उसके बेस के ऊपर तीन क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करेंगे। आपको at the end of the lecture क्या बताना है कि इन तीनों में से आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए। तो वीडियो जहाँ पे क्वेश्चन पूछूंगा वहां वीडियो को पॉज करना है और उस क्वेश्चन को वहां पे अटेम्प्ट करना है, राइट। अब देखो, एक कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जो हमें CSAT के अंदर इस पर्टिकुलर चैप्टर में देखने को मिल जाते हैं। जैसे पहला हो गया आपका speed is equal to distance upon time. ये देखो हम पढ़ते आ रहे हैं इतने सालों से, तो ये बात तो डेफिनेटली ध्यान में रखनी चाहिए। तो कोई भी इस तरह का कॉम्बिनेशन हो सकता है, distance equal to speed multiply time, time equal to distance by speed. ये सारी चीजें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अब देखो, अगर कोई आपसे पूछ ले कि भैया एवरेज स्पीड क्या होती है, तो एवरेज स्पीड का बड़ा ही सिंपल सा फॉर्मूला है। ऊपर आपने लिख दिया क्या, total distance travelled divide by total time taken. Speed क्या था, distance upon time. Average speed पूछेगा तो total distance by total time, बहुत ही सिंपल है। और एक चीज और, आप लोग अगर सोच रहे होंगे सर ये फॉर्मूलाज आपने कहाँ से लिए हैं, देखो हमारी टीम की तरफ से ना एक फॉर्मूला बुकलेट पब्लिश करी गई है, ठीक है। आपको ये बुकलेट हमारी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। लास्ट ईयर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसका यूज किया था एंड उनको एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से देखने को मिल गए थे। Plus at the same time ना इस पर्टिकुलर बुकलेट में बहुत सारी सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स भी हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके इस पर्टिकुलर बुक को डाउनलोड कर सकते हो। मैंने नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर भी इसका मैं लिंक दे दूंगा। बहुत सारे फॉर्मूलाज जितने आपके CSAT के लिए, अ, जरूरत है, plus at the same time उनकी कुछ सॉल्व्ड एग्जाम्पल इस बुकलेट में देखने को मिल जाएंगी। चलो वापस चलते आते हैं, ठीक है। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या हुआ, total distance travelled by total time taken. अब इसी के बेसिस के ऊपर ना एक क्वेश्चन ट्राई करो। ये देखो 2015 में पूछा गया, क्या कह रहा है, दो सिटीज हैं, ठीक है, ए और बी, ठीक है सर, ये 360 किलोमीटर दूर हैं एक दूसरे से, ओके सर। अब होता क्या है ना, a car goes from A to B, यहां से यहां जाती है, ठीक है, at a speed of 40 kilometre per hour. पहले ये गई ए से बी 40 किलोमीटर पर आवर से, ठीक है, and then returns from B to A at a speed of 60 kilometre per hour. जाते वक्त स्पीड कितनी थी, 40 किलोमीटर प्रति घंटा, आते वक्त स्पीड कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर। तो इस तरह से ये कार मूव करती है। हमसे पूछा क्या है, average speed of the car. अब एवरेज स्पीड का सर फॉर्मूला क्या था, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला बहुत सिंपल था, total distance by total time taken.
क्या आप मुझे बता सकते हो कि भैया टोटल DISTANCE कितना है और टोटल टाइम कितना है? द आंसर इज यस, बता सकते हैं। देखो पहले टाइम में मुझे बताओ कि जब ए से ये बी गया होगा तो कितना समय लगा होगा इसको। बहुत ही सिंपल है, टाइम क्या होता है आपका, DISTANCE बाय स्पीड। DISTANCE कितना था ए से बी जाने में, 360 किलोमीटर DISTANCE था बिल्कुल, और स्पीड कितनी थी, 40 घंटा, 40 घंटा पर आवर, 40 किलोमीटर पर आवर। तो टाइम कितना लग गया, टाइम लग गया 9 आवर्स। कहने का मीनिंग क्या है, जो इतनी स्टेटमेंट थी ना A to B at a speed of 40 kilometre per hour, इसका मतलब ये है कि उसको स्पीड, उसको टाइम लगा होगा 9 घंटे। फिर सर जब वापस आया बी से ए, तब उसको टाइम कितना लगा होगा, खुद बताओ। टाइम क्या हो गया, DISTANCE बाय स्पीड, DISTANCE तो 360 ही है, तो टाइम लगा, DISTANCE लगा 360, स्पीड थी 60, तो टाइम कितना हो गया 6 घंटे। कहने का मीनिंग क्या, जाते टाइम उसको लगे 9 घंटे, आते टाइम लगे उसको 6 घंटे। तो बस ये हमारा जो फॉर्मूला था ना एवरेज स्पीड का, इसके अंदर पुट अप कर देते हैं। तो एवरेज स्पीड आपकी क्या हो जाएगी, total DISTANCE by total speed, sorry total time. Total DISTANCE कितना था, देखो 360 पहले ए से बी जाने का और फिर वापस 360 बी से ए आने का, तो टोटल DISTANCE हो गया हमारा 360 प्लस 360। और टोटल टाइम कितना है, टोटल टाइम आपके केस में देखने को यहाँ पे मिल जाएगा पहले 9 घंटे और बाकी 6 घंटे, तो 9 प्लस 6। बस इसी को सॉल्व करना है। 360 प्लस 360 हो जाएगा 720, नीचे आ जाएगा 15। इसको एक बार आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 48 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ आपका सही आंसर क्या बनेगा, option number B is the correct answer, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूला को यूज कर सकते हो, average speed equal to total DISTANCE by total time, उससे आपका आंसर निकल आएगा। देखो इसका भी एक कई लोगों के बाद ना शॉर्ट फॉर्म निकाल लेते हैं। उस केस में क्या होता है कि अगर मान लो कोई कार ने स्पीड u और स्पीड v से ट्रेवल किया है तो हम उसको two U V by U plus V के फॉर्मूला के थ्रू भी निकाल सकते हैं। यू और वी क्या है, सिंपली ये 40 और 60 है, तो इसके थ्रू भी निकाला जा सकता है। ये थोड़ा ज़्यादा ही शॉर्टकट हो जाता है, बट अगर आपको सिंपल भी पता है तब भी आप 30 से 40 सेकंड के अंदर कैलकुलेशन तो तेज करते हुए इसको आंसर आप कहीं ना कहीं मिल जाएगा आपको 48, राइट। तो सर यहाँ तक तो चलो देख लिया, एवरेज स्पीड भी समझ आ गया, स्पीड भी समझ आ गया। ये रिलेटिव स्पीड क्या होती है, देखो बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, कोई मुश्किल नहीं है। देखो मान लो आप यहाँ पर खड़े हो, आप एक स्पीड, आप, आपको अपने दोस्त के पास पहुंचना है तो आपको बहुत तेजी से जाना पड़ेगा, तब आप अपने दोस्त की तरफ पहुंच पाओगे। आंसर इज यस। पर अगर मैं आपको बोलूं कि चलो आप तो चाह ही रहे हो इस तरफ, अगर आपका दोस्त भी उधर से चलने लग जाए तो यहाँ क्या हो रहा है, आप भी चल रहे हो, आपका दोस्त भी उधर से चल रहा है, तो आप जल्दी नहीं पहुंच जाओगे, बिल्कुल, है ना। उसी तरह से ऐसा भी तो हो सकता है कि आप भी इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, आपका दोस्त भी इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो आपको नहीं लगता कि यहाँ पे आपस में मिलने के लिए आपको ज्यादा टाइम लगेगा? बिल्कुल, क्योंकि आप सेम डायरेक्शन में चल रहे हो ना, तो ये बंदा अगर तेज होगा तो तभी आपको पकड़ पाएगा। ऑन द अदर हैंड, ये तो पहला केस देखा, यहाँ पर आप इस डायरेक्शन में हो, आपका जो दोस्त है वो आपसे उल्टी डायरेक्शन में है, तो आप दोनों जल्दी मिल जाओगे। इसी को ही दरअसल में रिलेटिव स्पीड बोलते हैं। तो कल कोई आपसे पूछे ना कि रिलेटिव स्पीड का मीनिंग क्या हो गया, ये यही होता है कि आप एक दूसरे कॉन्टेक्स्ट में कैसे मूव कर रहे हो। यहाँ पर आप नोटिस करो, जो ऊपर वाला केस था, पहला जो केस है, यहाँ पर टाइम क्या होगा, यहाँ टाइम सिंपल है, टाइम बहुत सिंपल है कि टोटल लेंथ कितनी है मतलब टोटल DISTANCE कितना है बेसिकली, और नीचे रिलेटिव स्पीड। अब रिलेटिव स्पीड पता क्या होगी, पहले केस में नोटिस करना, आप इधर जा रहे हो तो आपकी कुछ स्पीड होगी, या आपका दोस्त इधर से आ रहा है, तो यहाँ पर ना स्पीड ऐड हो जाती है। जब भी अपोजिट डायरेक्शन में स्पीड होती है ना तो वो ऐड हो जाती है, तो ए प्लस बी हो जाएगा। जब आप दोनों उल्टे डायरेक्शन में जा रहे हो, ठीक है, तब क्या हो रहा है, इसका मतलब ये है कि आप एक दूसरे से दूर जा रहे हो, ठीक है, तो उस केस में जो ए प्लस बी लिखा ना, ये सिंपली बन जाएगा ए माइनस बी। तो टाइम एसेंशियली क्या बन गया, L one plus L two divide by S one plus minus S two. Plus कब यूज करेंगे, प्लस यूज करेंगे अगर जो ऑब्जेक्ट है एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, माइनस यूज करेंगे जब वो एक दूसरे के अगेंस्ट जा रहे हैं। ये ट्रेन के लिए आप ट्रू करना चाहो तो ट्रेन के लिए ट्रू हो जाएगा। क्या बात समझ पाए या नहीं समझ पाए? ठीक है ना, एक एग्जांपल देखते हैं फिर आई थिंक आपको और अच्छे से समझ आएगा। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन 2014 में पूछा गया, थोड़ा पुराना क्वेश्चन है बट इजी क्वेश्चन है, समझते हैं इसको। यहाँ कह रहा है कि दो कार थी, ठीक है, वो एक दूसरे की तरफ चलने लगी। देखो बहुत ध्यान से सुनना, टुवर्ड्स ईच अदर, एक दूसरे की तरफ जा रही हैं, ठीक है। एक मान लो अगर इधर से इधर जा रहा है इस डायरेक्शन में, तो सामने वाला इधर से आ रहा है, तो टुवर्ड्स ईच अदर। तो अभी क्या है, वो 160 किलोमीटर का DISTANCE है, तो सर DISTANCE कितना हो गया, 160, ठीक है। अब ये स्टार्ट कब हुई, इन्होंने स्टार्ट किया आठ बज के दस मिनट पे, ठीक है। और पहली कार की जो स्पीड है दैट इज 50 किलोमीटर पर आवर, और जो दूसरी कार है उसकी स्पीड कितनी है, 30 किलोमीटर पर आवर। तो कब मिलेंगे ये पूछ रहा है। अब पहली बात तो हमने नोटिस किया कि सर यार ये तो ना एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं, तो जब ऑब्जेक्ट एक दूसरे की तरफ मूव करते हैं हम क्या करते हैं, उनकी स्पीड, उनकी रिलेटिव स्पीड क्या हो जाती है, वो हो जाती है ऐड। सिंपली ऐड कर दो, 50 इसकी थी, 30 इसकी थी, तो 50 प्लस 30 ये बन गया 80। आई बात समझ में? तो DISTANCE कितना था दोनों के बीच में, 160, रिलेटिव स्पीड कितनी आई 80, तो टाइम कितना लगेगा, DISTANCE बाय स्पीड, जो रिलेटिव स्पीड है, DISTANCE क्या था 160, रिलेटिव स्पीड है 80, ये टाइम कह रहा भैया 2 घंटे लगेंगे। अच्छा सर अभी टाइम क्या हुआ है, अभी टाइम हुआ है आठ बज के दस मिनट, तो सर इसमें 2 घंटे में ऐड करूंगा तो क्या बन जाएगा आंसर, दस बज के दस मिनट है ना। आठ बज के दस मिनट में अगर 2 घंटे ऐड करोगे, सिंपल ऑप्शन नंबर बी दस बज के दस मिनट। इजी क्वेश्चन है, बस सिंपली पता होना चाहिए कि अच्छा अगर ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे की तरफ ट्रेवल कर रहे हैं तो स्पीड ऐड हो जाती है, ऑन द अदर हैंड अगर वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं कहीं ना कहीं उस केस में स्पीड क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। बाकी फॉर्मूला वही है, ठीक है। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूला को भी देख सकते हो। एक तीसरा टाइप इसका अंदर और आता है, वो होता है हमें ये डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम कई बार इस तरह के क्वेश्चन पूछने लग जाते हैं और इनका हमें मीनिंग पता नहीं होता तो हम इनके आंसर्स नहीं निकाल पाते। देखो एक समझो जैसे आपकी एक किश्ती है, जो आपकी जो बोट है, तो मान लो उसकी डायरेक्शन ये है, ऑन द अदर हैंड एक चीज होती है आपकी स्ट्रीम, जहां पर आप वो बोट आपकी चल रही है, ठीक है ना, तो स्ट्रीम की भी तो कोई डायरेक्शन होगी बिल्कुल।
तो ऐसा भी तो हो सकता है कि जिस डायरेक्शन में आपकी बोट चल रही है उसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में स्ट्रीम भी चल रही है। तो ऐसे केस में खुद देखो, ये जो स्ट्रीम चल रही है ना, ये आपकी बोट को मदद करेगी या नुकसान करेगी? आंसर इज मदद करेगी, क्योंकि आपकी बोट भी तो उसी डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो पानी आपकी बोट को थोड़ा और स्पीड अप कर देगा। कभी नोटिस किया होगा ना कि मान लो आप जिस तरफ पानी जा रहा होता है उस तरफ ही आप अपनी, अपनी नाव को लेके जाते हो, तो क्या होता है, आपकी नाव तेज चलने लग जाती है ना। क्यों तेज चलती है? क्योंकि ये पानी ने उसकी स्पीड बढ़ा दी, ठीक है ना। तो जब भी बात होगी ना स्पीड डाउन स्ट्रीम की, तब क्या होता है, इन दोनों का addition, speed of boat in still water क्या होगा, प्लस स्पीड ऑफ स्ट्रीम, ठीक है ना। अगर पानी ना चल रहा होता तब उसकी बोट की speed plus speed of stream, ये ऐड होंगे। ऐड क्यों हो रहे हैं? क्योंकि देखो ये मदद कर रहा है ना इसको, तो इसको बोलते हैं ऐड होना स्पीड का, और कहीं ना कहीं इस वजह से ये इसको बोलते हैं स्पीड डाउन स्ट्रीम। अब इसका बिल्कुल अपोजिट सीन भी हो सकता है। अपोजिट कैसे? उसको बोलते हैं अपस्ट्रीम। यहां पर क्या होगा ना कि आपकी डायरेक्शन जो है बोट की एक तरफ है और जो स्ट्रीम की डायरेक्शन है वो उल्टी तरफ है। अब यहाँ पर क्या होगा, आपको जो पानी है, जो स्ट्रीम क्या है डायरेक्शन, वो आपकी नाव के अगेंस्ट जा रही है, तो आपकी स्पीड तेज होगी या फास्ट या, या स्लो होगी? आंसर इज स्लो होगी, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है ना, वो आपकी नुकसान करेगी आपकी, आपकी जो बोट है उसको। तो यहाँ पर क्या होता है, जब आपसे पूछा जाता है स्पीड अपस्ट्रीम, तो उसका क्या बोलेंगे, speed of boat in still water minus speed of stream. तो बस ये प्लस और माइनस का फर्क है। डाउन स्ट्रीम में जब आप स्पीड निकालोगे तो आप ऐड कर दोगे इनको, वेयर एज जब मैं बात करता हूं आपके केस में अपस्ट्रीम के अंदर, तो उसकी स्पीड को सब्ट्रैक्ट कर देना है। सिंपल सा टॉपिक है, ठीक है। अब इसके रिगार्डिंग भी एक क्वेश्चन देख लो। अब यहाँ क्या कह रहा है ना कि a man takes half time in rowing a certain distance downstream then upstream, what is the ratio of speed in still water to speed of current. देखो सिंपली जब ऐसा क्वेश्चन ना, कुछ मान लिया करो कि स्पीड कितनी है स्टिल वाटर के अंदर, मान लो जो बोट की स्पीड है स्टिल वाटर के अंदर, मैं मान लेता हूं उसको ए, और एक मान लेता हूं स्पीड ऑफ करंट, करंट मतलब जो कहीं ना कहीं जो पानी जो थी ना इसकी स्ट्रीम की जो स्पीड थी, तो इसको मान लेते हैं बी, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या होगी, बताओ जरा एक बार। डाउन स्ट्रीम स्पीड सिंपल है, ऐड कर देंगे इनको ए प्लस बी, और जो अपस्ट्रीम होगी वो हो गया ए माइनस बी, राइट। अब वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि जो टाइम लिया गया डाउन स्ट्रीम चलने के लिए वो आधा था एज कंपेयर टू अपस्ट्रीम। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है सर, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब डिस्टेंस तो यहाँ पे दोनों पे सेम है, है कि नहीं? डिस्टेंस यहाँ पे सेम है या नहीं है? बिल्कुल सेम है, ठीक है ना। तो टाइम जो होता है ना, इस वजह से क्या हो गया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्पीड हो गया। आई बात समझ में? और यहाँ पे हमें टाइम का दे रखा है, time one by time two या फिर time down stream by time upstream, ये हमें बता रखा है। क्या बता रखा है? देखो इसने लिखा ना कि आधा टाइम लगता है डाउन स्ट्रीम में एज कंपेयर टू अपस्ट्रीम, तो time down stream by time upstream क्या हुआ, वन बाई टू। पर स्पीड क्या हुई, स्पीड इसका अपोजिट होती है ना, ये देखो इनवर्स प्रोपोर्शन हमने निकाला। तो आपसे कोई पूछे कि जो स्पीड downstream divide by speed upstream, ये क्या होएगी, इस टाइम का अपोजिट, क्योंकि टाइम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो ये बन जाएगा टू बाय वन। आई बात समझ में? तो speed downstream by speed upstream क्या हो गया, टू बाय वन। अब बस सिंपली इनकी वैल्यू पुट कर दो, फिर वहां से आपका आंसर तो आ ही जाएगा। स्पीड डाउन स्ट्रीम क्या है, A plus B, speed upstream क्या है, ए माइनस बी, इसकी वैल्यू क्या है, टू बाय वन। तो बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, A plus B is equal to two A minus two B, ठीक है, ये बन गया three B is equal to A, ठीक है ना। तो ए बाय बी बन गया क्या, थ्री बाय वन। आई बात समझ में? और ए हमने क्या माना था, ए यही तो था हमारा कि speed of, uh, speed of boat in still water, और बी था स्पीड ऑफ करंट, और हमसे पूछा भी यही है कि speed in still water to speed of current क्या वैल्यू होगी। तो बस ए बाई बी की वैल्यू पूछी है, वो आपका बन जाएगा क्या, थ्री बाई वन। तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, आपका आंसर बन जाएगा अकॉर्डिंगली ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। सिंपल क्वेश्चन था, अगर कहीं ना कहीं पता होता कि स्पीड अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का मीनिंग क्या होता है, कैसे निकालते हैं, तो अकॉर्डिंगली इस क्वेश्चन को भी कर लेते। तो देखो तीन चीजें थी, एक देखा एवरेज स्पीड कैसे निकालते हैं, दूसरा देखा रिलेटिव स्पीड का मीनिंग क्या होता है, और साथ ही साथ स्पीड अपस्ट्रीम और स्पीड डाउनस्ट्रीम। तीनों अलग-अलग टॉपिक्स हैं, ठीक है, पर हर बार कोई ना कोई इसके रिगार्डिंग हमें क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, तो इसलिए मैंने तीनों टाइप के क्वेश्चन आपको आज यहाँ पे करवा दिए हैं। अब आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि तीनों क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए या नहीं किए, और अगर अटेम्प्ट किए तो उनमें से आपके कितने ठीक हुए और कितने गलत हुए, ठीक है। मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन को आसानी से कर ले जाओगे, राइट फ्रेंड्स। तो ये थी आज की हमारी discussion regarding time, speed and distance. अब इसी तरह से आने वाले लेक्चर्स के अंदर मैं और भी बहुत सारे टॉपिक आपका डिस्कस करता रहूंगा। इसी तरह से आप भी इस पर्टिकुलर लेक्चर सीरीज को देखते रहिए, अपने फ्रेंड्स को भी इनफैक्ट ना रेफर कीजिए जो लोग को CSAT में थोड़ी हेल्प चाहिए, क्योंकि CSAT काफी पिछले कुछ सालों में थोड़ा टफ हुआ है, बट डेफिनेटली अगर आपने उनकी प्रैक्टिस अच्छे से करी है, इस तरह की वीडियोस को आपने फॉलो किया है, आई एम वेरी श्योर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी आज की डिस्कशन, आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.